हेलो गाइस, तो चलिए प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं। इस मंथ में हमने कितना क्या प्रॉफिट एंड लॉस बनाया। और देखिए वीडियो ध्यान से देखना और प्रॉफिट एंड लॉस में सिर्फ ध्यान मत देना, मेरा जो लर्निंग है ना उस पर ध्यान देना, क्योंकि एक लॉट में क्या ही प्रॉफिट एंड लॉस देखोगे, है कि नहीं। मैं भी सीख रहा हूँ और जो मैं सीख रहा हूँ आपको बताने की कोशिश करता हूँ, जो मिस्टेक आप ना करो जो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अपने गलती से सीखोगे तो सीख लोगे, लेकिन दूसरे का भी गलती ऐड कर लोगे ना तो थोड़ा बहुत जल्दी सीख जाओगे। और मैं एक लॉट से ट्रेड करता हूँ, ठीक है। मेरा कैपिटल जो यूज़ होता है ना ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम प्रीमियम ज़्यादा हाई हुआ तो छः हज़ार के आसपास, वरना पाँच हज़ार, छः हज़ार, चार हज़ार के अंदर में अपना काम बन जाता है, ठीक है। वेरीफाई लिंक भी डाल दिया हूँ, देख लेना। लेकिन वेरीफाई लिंक में क्या समझ में नहीं आता है ना, वो मैं आपको दिखाया हूँ वीडियो में देखना, क्योंकि उसमें कुछ अलग प्रॉफिट एंड लॉस दिखाता है और रियल वाला जो रहता है ना उसमें अलग दिखाता है। मेरे को समझ में नहीं आता है, बाकी आप लोग को समझ में आता है कि नहीं देख लेना। और काफ़ी लोग नए जुड़े हैं ना तो वो तो ज़रूर वेरीफाई पी एन एल मांगेंगे। इसका पहले भी मैंने बहुत बार दिखाया और बहुत बार बोला भी है कि भाई मैं इसके बाद अब नहीं दिखाऊंगा, लेकिन ठीक है चलो दिखा देता हूँ। बाकी ठीक है गाइस, आप वीडियो देखो, बाकी आप लोग बताना आपका मंथ कैसा रहा, प्रॉफिट एंड लॉस जो भी हुआ, ठीक है।
हेलो गाइस, तो चलिए प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं। July month में हमने कितना क्या प्रॉफिट एंड लॉस बनाया। तो report, PNL, equity, profit and loss भी देखेंगे, साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी डिस्कस करेंगे जो इस मंथ में हमने सीखा। लॉस प्रॉफिट जो भी होता है उसको करने के बाद हमने क्या समझा। वैसे देखिए July month ज़्यादा अच्छा तो नहीं गया, शुरुआत तो अच्छा हुआ था, लेकिन कहीं ना कहीं लास्ट में आके मार्केट काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी हो गया, थोड़ा बहुत परेशान कर दिया। देखिए जुलाई एक तारीख से लेके अट्ठाईस तारीख तक हम मार रहा हूँ अभी तक का। तो देखिए ये अपना प्रॉफिट एंड लॉस जो बना है ना ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास, थर्टीन हंड्रेड के आसपास टैक्सेस एंड चार्जेस। ओवरऑल देखें तो कहीं ना कहीं क्या है कि अपना पी एन एल ग्रीन में क्लोज हुआ, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है मेरे लिए। मैं तो सोचा था कॉस्ट टू कॉस्ट या कि थोड़ा बहुत लॉस में ही होगा। अब देखिए पोजीशन वगैरह तो सब कुछ ठीक ठाक हमने काम किया था यहाँ पे, ज़्यादा कुछ बड़ा मिस्टेक हमने किया नहीं था। और थोड़ा बहुत देखिए लास्ट में है ना कि मार्केट थोड़ा बहुत परेशान कर दिया, वही दिक्कत है। और एक दिन हमने दो लॉट से ट्रेड कर लिया था, लॉस भी ज़्यादा हुआ था, इस वजह से हो सकता है अपना जो है ना यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट एंड लॉस कम दिख रहा होगा। देखिए प्रॉफिट एंड लॉस पे ज़्यादा फोकस नहीं करना, मेन जो काम होता है ना, मैं किस तरह से काम करता हूँ, मैं किस तरह से ट्रेड लेता हूँ, मैं किस तरह से अपना डिसिप्लिन फॉलो करता हूँ, मैं किस तरह से एंट्री कैंडल देखता हूँ, एग्जिट कैंडल देखता हूँ, तो इन सब चीज़ों पे अगर फोकस करेंगे ना तो वो ज़्यादा बेहतर होगा rather than profit and loss. क्योंकि देखिए एक लॉट में ट्रेड करता हूँ उसमें प्रॉफिट एंड लॉस क्या ही मार्केट से बनेगा, ठीक ना। मार्केट को अच्छा से मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ और बिल्कुल मतलब मैं चाहता हूँ ना कि प्रॉपर मेरा एक एज मिल जाए मेरे को, उसके बाद जाके मैं अपना कैपिटल बढ़ाऊँ, इसलिए मैं एक लॉट से ट्रेड करता हूँ और सुबह ट्रेड बनाता हूँ और एक ही एक ही ट्रेड करता हूँ, ठीक है। तीन चार ट्रेड मेरा नहीं होता, एक ही ट्रेड करता हूँ, प्रॉफिट एंड लॉस जो भी रहता है लेके निकल जाता हूँ। मेरा जो रिस्क रिवार्ड रहता है ना वो one is to one normally रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ वन इस टू वन, कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि हम ज़्यादा प्रॉफिट भी मार्केट से बुक करते हैं, जैसे यहाँ पे चौदह सौ पंद्रह सौ, ठीक है, जैसा मार्केट में दिखता है ना हम वैसा यहाँ पे प्रॉफिट लेने का कोशिश करते हैं। मतलब जो रिस्क रिवार्ड one is to one रहेगा, जैसे मैं स्टॉप लॉस जो डालता हूँ ना वो करीब seventy five to eighty point के आसपास का मेरा स्टॉप लॉस रहता है, मैं टारगेट भी उसी तरह से लेता हूँ, ठीक है। तो होता क्या है देखिए मेरा रीज़न क्या है स्टॉप लॉस बड़ा रखने का, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कमेंट में तो उनको मैं बता देता हूँ। देखिए
स्टॉप लॉस बड़ा मैं एक ट्रेड करता हूँ, ठीक है। अब मैं छोटा स्टॉप लॉस रखूँगा ना बीस पॉइंट तीस पॉइंट का, तो मार्केट में ना स्पेशली बैंक निफ्टी का बात कर रहा हूँ, वो दो तीन मिनट नहीं लगेगा, मार्केट क्या करेगा ना आपका स्टॉप लॉस हिट करके आपको मार्केट निकाल देगा। अब जब स्टॉप लॉस हिट हो जाता है ना पोजीशन बनाते ही, उसमें होता क्या ना, फिर से आपको ना अंदर से मन करेगा, थोड़ा सा कीड़ा काटेगा कि एक और ट्रेड बना लूँ, एक और ट्रेड करा लूँ। उस चक्कर में क्या होगा मालूम है, जो ब्रोकरेज है ना काफ़ी ज़्यादा वो निकल जाता है, ठीक है। मैंने एक्सपीरियंस किया है और इसके पहले मैंने आपको समझाया भी है, प्रीवियस मेरा वीडियो देखना जो पीएनएल में शेयर करता आ रहा हूँ, ठीक है। उसमें मैंने बताया कि किस तरह से मेरा ब्रोकरेज मतलब प्रॉफिट में तो रहता था, लेकिन ज़्यादा ट्रेड करने का कारण कहीं ना कहीं ब्रोकरेज के कारण कॉस्ट टू कॉस्ट ही निकलता था, प्रॉफिट मार्केट से निकाल नहीं पा रहा था। तो इस वजह से मैंने क्या किया, एक ही ट्रेड बनाया, उसमें प्रॉफिट एंड लॉस बड़ा रखा, जो मिला मार्केट से निकल गया, ठीक है। बिल्कुल सिंपल रखता हूँ और मैं जिस तरह से ट्रेड लेता हूँ प्योर प्राइस एक्शन और Sl hunting के साथ साइकोलॉजी समझ के, मेरा ज़्यादातर जो ट्रेड रहता है ना वो साइकोलॉजी के साथ मैं ट्रेड लेता हूँ। जहाँ पे लोग बाई करना पसंद करते हैं ना तो मैं वहाँ पे वेट करके सेलिंग करता हूँ। मेरा ट्रेड देख लेना, जो लोग देखते हैं उनको पता है, काफ़ी लोग नए जुड़े हैं उनको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं भी आपको समझ में ना आए, थोड़ा ध्यान से पूरा वीडियो देखना, जो मैं ट्रेडिंग वीडियो डालता हूँ उसमें आपको देखने से समझ में आएगा कि मैं किस तरह से ट्रेड करता हूँ। और यही था। बाकी देखिए इस मंथ में क्या लर्निंग मिला मेरे को, मैं वो डिस्कस करता हूँ। देखिए वेरीफाई पीएनएल के लिए काफ़ी लोग बोलेंगे, क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं, तो मैं उनको वेरीफाई पीएनएल दिखा देता हूँ। देखिए वेरीफाई पीएनएल में ना दिक्कत क्या होता है, देखिए मैं लास्ट थर्टी डेज़ मारा ना तो ये ठीक से मतलब आएगा नहीं। यहाँ पे जनरेट लिंक किया और मतलब मैं समझ ही नहीं पाता हूँ कि ये दिखा क्या रहा है। देखिए देखिए वेरीफाई पीएनएल में ये दिखा रहा कुछ अलग, लेकिन मेरा जो एक्चुअल जो पीएनएल है वो जो मैं आपको दिखाया वो वेरीफाई पीएनएल में कहीं ज़्यादा दिखा रहा है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। बाकी आपको अगर समझ में आ रहा है तो देख लेना और मैं डाल दूंगा, देख लेना, ठीक है। बाकी यही था ये जुलाई मंथ का पीएनएल। अब आइए पॉइंट पे बात करते हैं जो इस मंथ में हमने किस तरह से ट्रेड किया और क्या सीखा, ठीक है। देखिए लॉस प्रॉफिट जो भी हो ना उसको जाने नहीं देना ऐसे ही, ठीक है। उसको पूरा एकदम अच्छे से ना जो लॉस कर रहे हैं ना उसका पैसा आपको वसूल करना चाहिए मार्केट से पॉइंट निकाल के, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तो हमने ट्रेड बनाया था, बहुत अच्छा ट्रेड बनाया था, इसमें एक्सप्लेन करने का ज़रूरत नहीं है, अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया था क्योंकि मार्केट कंटिन्यू भागा था, हमने यहाँ कहीं पे पोजीशन बनाया था, अच्छा हमें प्रॉफिट मिला, हमने एग्जिट कर दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे लर्निंग पॉइंट समझ में आएगा। यहाँ पे हमने क्या देखा था, मार्केट में पोजीशन तो बनाया था पुट साइड का, लेकिन हमने यहाँ पे वेट करके काम किया था, ठीक है। वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ और क्यों वेट किया था वो भी आपको समझना चाहिए। देखिए ट्रेड करने से नहीं होता, सेटअप में क्या आपको एंट्री मिल जाएगा, लेकिन कब सेटअप बने फिर भी एंट्री नहीं लेना ना, वो समझना है। यहाँ पे हमें क्या देखा था, बायर्स का स्टॉप लॉस देखा था, ठीक है। बायर का स्टॉप लॉस था, मार्केट में हमें ओपनिंग भी ठीक ठाक देखने मिला। जब बायर्स का स्टॉप लॉस में रहेगा ना मार्केट में तो ज़्यादा बड़ा गैप अप ओपन नहीं देगा, छोटा मोटा गैप अप, अगर ज़्यादा बड़ा गैप अप ओपन देता भी है ना तो ओपन होते कोई रेड कैंडल साफ बना दिया तब तो ठीक है, वरना क्या है कि ज़्यादा बड़ा गैप अप देगा मतलब समझ लेना कि मार्केट बायर्स को टारगेट में भी ना करे, ठीक है। क्योंकि बायर्स का स्टॉप लॉस क्रिएट किया तो मार्केट में छोटा मोटा गैप अप फ्लैट फ्लैट में थोड़ा बहुत वेट करके गैप डाउन देगा तो वहाँ पे सबसे बेस्ट रहता है। तो गैप डाउन तो दिया, ठीक है, प्लान भी था सेलिंग का, हमने वेट क्यों कर लिया क्योंकि इक्यावन हज़ार का लेवल आसपास था। अब देखिए सेलिंग का प्लान है तो ये पॉइंट नोट डाउन कर सकते हैं, मैंने अपना रूल में लिख के रखा है कि डायरेक्टली अगर राउंड लेवल से रिजेक्शन लेके गिरेगा ना तो वेट करना है रिट्रेसमेंट का, ठीक है।
बिना रिट्रेसमेंट का ट्रेड नहीं लेना। तो हमने क्या किया, वही अपने रूल को फॉलो करते हुए वेट किया, डायरेक्टली गिर रहा था, हमने पोजीशन नहीं बना, मार्केट में कैंडल को देखा, यहाँ कहीं पे हमने जाके एंट्री बनाया, ठीक है। क्योंकि मार्केट में हमें दिखा स्टॉप लॉस भी क्रिएट हो गया थोड़ा बहुत। मार्केट में क्या है कि यहाँ पे बायर्स अभी भी निकला नहीं है, तो उनको ध्यान में रखते हुए हमने पोजीशन बनाया और आराम से अपना यहाँ पे जो टारगेट है ना यहाँ पे मिल गया, ठीक है। यहाँ पे हमने कॉल साइड में काम क्यों नहीं किया था, क्योंकि देखिए कॉल साइड में काम कर लेते, मार्केट ने सेलर का स्टॉप लॉस क्रिएट नहीं किया था। इस वाले मोमेंटम में ना मार्केट बिल्कुल जो भी सेलर था ना उसको निकाल दिया था। अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस क्रिएट करता मार्केट, थोड़ा वीक वाला कैंडल बनाता इस तरह का, तो मैं भी अपना प्लान चेंज कर लेते ब्रेकडाउन के बाद यहाँ पे बाइंग के लिए देखते, लेकिन नहीं, मार्केट वैसा कुछ किया नहीं, उल्टा यहाँ पे देखिए बाइंग साइड का कैंडल बनाया, थोड़ा बहुत ये लेवल भी देखेंगे ना तो मतलब सपोर्ट लेवल टाइप का था, तो हमने वहाँ पे उसको समझते हुए काम कर लिया, ठीक है। बाकी थोड़ा बहुत आगे आ जाते हैं। यहाँ भी देखिए मार्केट क्या किया था, इक्यावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग दिया था, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए हमने सेलिंग साइड का प्लान किया था, ठीक है, और काम भी किया था, लेकिन यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस हिट हो गया। देखिए स्टॉप लॉस हिट होगा, वैसा नहीं है कि जैसा हम सोचेंगे मार्केट एग्जैक्टली वैसा ही काम करेगा, लेकिन देखिए लगभग 90% मार्केट वैसा ही काम किया। हमने क्या यहाँ पे प्लान किया था कि मार्केट में इक्यावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग दिया, यहाँ पे बायर्स का स्टॉप लॉस है, लेकिन यहाँ पे बावन हज़ार के नीचे नीचे से ही मार्केट गिरा है ना, तो यहाँ पे सेलर भी काम किया है। तो यहाँ पे हमें अगर सेलिंग में काम करना है तो पहले थोड़ा बहुत ऊपर आ जाएगा रिट्रेसमेंट के बाद, जब सेलर को निकाल देगा उसके बाद हम यहाँ पे पोजीशन बनाएंगे। एक्यूरेट इसी तरह का हमने एनालिसिस किया था, इस तारीख का जाके आप ट्रेड को देखना, ठीक है। और मार्केट ऐसा नहीं ओपन होने के बाद, मार्केट ओपन होने से पहले हमने डिस्कस किया था एग्जैक्टली अपने प्लान के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे एंट्री भी बनाया। थोड़ा सा देखिए एंट्री इस वाले कैंडल में ना शार्प कैंडल बनाना, तो अपना जो प्रीमियम था ना हाई में बाई हो गया। अब देखिए option buying में क्या है ना कि प्रीमियम ऊपर नीचे थोड़ा बहुत मिलेगा, लेकिन अगर एंट्री आपका सही नहीं हुआ ना तो थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाता है वहाँ पे ट्रेड बनाना, ठीक है। अब देखिए स्टॉप लॉस थोड़ा बहुत बड़ा होता तो मे भी टारगेट मिल भी जाता, लेकिन वैसा नहीं होता। मार्केट में जब आपका लॉस दिख जाए ना तो हमें वहाँ पे निकल जाना सबसे बेस्ट होता है। होता क्या है कि देखिए आप वेट करेंगे, एक दिन प्रॉफिट मिल गया ना, वो कहीं ना कहीं गंदा आदत मार्केट में बन जाता है, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। वो कहीं ना कहीं आगे चल के बहुत बुरा होता है, ठीक है। और मैं एक्सपीरियंस करके देख चुका हूँ ये सब, और जाके आप देखना, आपको भी देखने मिलेगा। मेरा चैनल पे बिल्कुल वीडियो अपलोड किया हुआ, पूरा शुरू से लेके लास्ट तक आपको वीडियो मिलेगा। ऐसा नहीं है कि जिस दिन लॉस हुआ मैं वीडियो नहीं डाला, मैं जिस दिन लॉस हुआ उस दिन भी वीडियो डाला, और जिस दिन प्रॉफिट हुआ उस दिन भी वीडियो डाला। क्योंकि देखिए मेरा जो ट्रेडिंग वीडियो रहता है ना, सबसे बड़ा पॉइंट रहता है ना कि मैं उसको जर्नल के हिसाब से डालता हूँ, ताकि मैं बाद में खुद उसको एनालिस कर पाऊँ, ठीक है। बाकी यही कुछ पॉइंट था जो मेरे को समझ में आया देखिए। और बिल्कुल देखिए सिंपल, जिस तरह का मार्केट में कैंडल क्लोजिंग देखने मिलेगा ना, जिस तरह का मार्केट में हमें क्लोजिंग देखने मिलेगा ना, उसी के अकॉर्डिंग मार्केट में काम करना है, ठीक है। बहुत बार देखिए इंटर सर बोलेंगे कि मार्केट में यहाँ पे सेलर कटेगा, तो उतना दिमाग में मत लीजिए, मैं भी आपको समझ में ना आए, आप अगर नए हैं, आपको सिंपली देखना है ना कि मार्केट स्टॉप लॉस कहाँ क्रिएट किया है, उसके अकॉर्डिंग ओपनिंग दे रहा है कि नहीं दे रहा है। मैंने एक वीडियो में अच्छे से समझा के रखा है, देख लेना, ठीक है। लर्निंग वाला वीडियो होगा, उसमें उसको देखना, उसी को फॉलो करोगे ना भाई, मुझे लग रहा है बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देखने मिलेगा। क्योंकि देखिए जब बहुत ज़्यादा ज्ञान मिल जाता है ना तो दिमाग कंफ्यूज होने लगता है, किसको काम करे, किसको नहीं काम करे, किसको कब अप्लाई करे। तो बिल्कुल सिंपल रखिए, जिस साइड आपको स्टॉप लॉस मार्केट में नज़र आए उसके अकॉर्डिंग काम कीजिए। हाँ एक बात ध्यान रखना, अगर बायर्स का स्टॉप लॉस क्रिएट किया ना तो ज़्यादा बड़ा गैप अप नहीं ओपन होना चाहिए। होगा क्या, देखिए ज़्यादा बड़ा गैप अप ओपन हो गया, बायर्स प्रॉफिट में आ गया, फिर मार्केट इनको टारगेट नहीं कर पाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, रिट्रेसमेंट करके निकालने के बाद हमें अपसेट का मोमेंटम कहीं ना कहीं देखने मिल सकता है। तो इन सब बातों का ध्यान रखिए और साइकोलॉजी समझ के काम कीजिए। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए अब ज़्यादा एग्जांपल नहीं दिखा रहा हूँ। वैसे आप लोग जाके बैक टेस्ट करना, कहीं ना कहीं आपको समझ में आएगा जो मैं पॉइंट हमेशा डिस्कस करते रहता हूँ। बाकी ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।